Hello friends, electrician Guruji channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम जो DOL Starter है उसको एक बार फिर से देखने वाले हैं। संपूर्ण तरीके से इसकी एक एक चीज़ को हम देखेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स जो ये DOL Starter है इसका practical हमारे SKILL TEST के अंदर 99% चांसेस होते हैं कि ये हर एक SKILL TEST के अंदर पूछा ही जाता है। ये एक कॉमन सा practical हो गया। जो फ्रेंड्स इसके अंदर होता क्या है, कई बार एग्जामिनर इस ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर के बारे में कुछ ज़्यादा डिटेल्स के अंदर पूछ लेता है, क्योंकि एक डीओल कनेक्ट जो स्टार्टर होता है उसके कनेक्शन लगभग सभी स्टूडेंट कर लेते हैं, पर मेन बात आ जाती है वहाँ पर जब हमारे एग्जामिनर पास में खड़ा होकर इससे रिलेटेड हमारे को कुछ पूछ ले, क्योंकि वो ज़्यादातर ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर से ही आपको क्वेश्चन पूछेगा, क्योंकि मैंने ये इस कॉन्टेक्टर से ही पूरा DOL Starter है वो ऑपरेट होता है। आज हम इस चीज़ को बिल्कुल बारीकी से सीख लेंगे ताकि आने वाली हमारी जो BARC SKILL TEST है उसके अंदर अगर ये practical आ जाए तो उसके अंदर कोई भी बच्चा अटके ना। अगर एग्जामिनर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछ ले तो कोई भी बच्चा उसके अंदर अटके ना। इस तरीके से हम इसके हर एक चीज़ को बिल्कुल बारीकी से जांचेंगे और आपको बिल्कुल अच्छे से समझाएंगे। तो यहाँ पे डायग्राम भी मैंने इसका बना लिया है, इस डायग्राम से भी आपको इससे एक एक चीज़ समझाता जाऊँगा। वीडियो को कहीं से आप स्किप ना करें, क्योंकि कोई पॉइंट छूट जाता है तो वो आपके लिए नुकसानदायक है। तो फ्रेंड्स चलो चलते हैं, देख लेते हैं किस तरीके से पहले तो इसको चेक करते हैं कौन से इसमें एनओएनसी होते हैं और ओएलसी कौन सी होती है, ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है उसको किस तरीके से चेक करते हैं वो हम टेस्ट लैम्प की सहायता से चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक टेस्ट लैम्प ले लेंगे। टेस्ट लैम्प को एक बार आपको चेक कर लेना है, हमारा टेस्ट लैम्प अच्छे से वर्क कर रहा है। हम यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पर ये देखेंगे कि कौन सा पार्ट क्या है इसके अंदर, क्योंकि आपसे एग्जामिनर इसके अंदर दो तरीके के पार्ट्स होते हैं वो भी आपसे पूछ लेता है। तो फ्रेंड्स इसमें जो ये वाला पार्ट होता है ये होता है हमारा कंट्रोलिंग सिस्टम, जो कि हमारे यहाँ पर जो इसके अंदर DOL Starter के अंदर जो एनवीसी लगी हुई होती है उसको ऑन ऑफ करने के लिए जो है काम में आता है, वो होता है हमारा ये वाला पार्ट। तो इसके अंदर होता है फ्रेंड्स हमारा एक होता है यहाँ पे एनओ और एक होता है एनसी। एनओ का मतलब नॉर्मली ओपन। तो यहाँ पर जो ये वाला आप कॉन्टैक्ट देख रहे होंगे, ये दोनों, ये दोनों होते हैं हमारे एनओ के कॉन्टैक्ट। किस तरीके से एनओ होता है ये हम टेस्ट लैम्प से चेक करेंगे, और ये इधर होता है हमारे एनसी कॉन्टैक्ट यानी कि नॉर्मली क्लोज। किस तरीके से होता है ये हम अभी टेस्ट लैम्प से चेक करेंगे। बीच में हमारा होता है यहाँ पे ओएलसी। ओएलसी ओवरलोड, यहाँ पे ओवरलोड कॉइल होती है फ्रेंड्स। हम कितने एम्पियर तक हमारी मोटर को रन करवा सकते हैं, उससे अधिक होते ही ये क्या करे हमारे जो यहाँ पर ये जो स्टार्टर है उसको ऑटोमेटिक ऑफ कर दे, तो वो काम करती है हमारी यहाँ पे ओएलसी। ओएलसी के कनेक्शन हम चेक नहीं कर सकते क्योंकि ये ओएलसी है वो एनओएनसी से डायरेक्ट अंदर ही जो श्रेणीक्रम के अंदर जुड़ी हुई होती है। अब यहाँ पर हम एनओ को सबसे पहले चेक कर लेते हैं, तो हम टेस्ट लैम्प को ऑन कर लेते हैं। अब फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो एनओ के दोनों पॉइंट है उन पर हम टेस्ट लैम्प के दोनों सिरे टच करेंगे। अभी हमारा लैंप है वो ग्लो नहीं कर रहा। अब जैसे ही हम यहाँ पर इस बटन को दबाएंगे तो दबाते ही ये बन जाएगा नॉर्मली क्लोज। तो देखो जैसे यहाँ पे बटन दबाया, दबाते ही नॉर्मली क्लोज हो गया, क्लोज होते ही हमारा लैंप है वो ऑन हो गया। मतलब ये है तो नॉर्मली ओपन, दबाने पर क्लोज बन रहा है, यानी कि ये हो गया नॉर्मली ओपन स्विच। अब हम चेक कर लेते हैं यहाँ पे नॉर्मली क्लोज को। तो नॉर्मली क्लोज मतलब अभी ये प्रेजेंट टाइम में क्लोज ही रहेगा। तो जैसे हम इसमें टेस्ट लैम्प के तार लगाएंगे, तार लगाते हैं हमारे लैंप है वो ऑन हो गया। अब इसको नॉर्मली ओपन बनाने के लिए हमारे को यहाँ पे स्विच को दबाना पड़ेगा। छोड़ते ही वापस से नॉर्मली क्लोज, दबाते ही नॉर्मली ओपन, छोड़ते ही वापस नॉर्मली क्लोज। तो इस तरीके से हम हमारे एनओएनसी चेक करते हैं। अब फ्रेंड्स हम डायग्राम के अंदर भी देख लेते हैं कि नॉर्मली ओपन क्या है और नॉर्मली क्लोज क्या है। नॉर्मली ओपन फ्रेंड्स होता है क्या है, यहाँ पे दो कॉन्टेक्टर होते हैं जिनको एक पत्ती है वो बटन को दबाने पर उन कॉन्टेक्टर को आपस में कनेक्ट करवाती है। मतलब नॉर्मली ओपन कंडीशन के अंदर यहाँ पे ये पत्ती इन दोनों कॉन्टेक्टर से टच नहीं होती, लेकिन जैसे ही दबाते दबाते यहाँ पे हमारे सर्किट को कंप्लीट करती है। इसके विपरीत होती है हमारे एनसी। एनसी क्या होती है, नॉर्मली क्लोज होती है। ये सामान्य अवस्था के अंदर हमारे कॉन्टेक्टर को कनेक्ट करके रखती है, बट जैसे हम इसको दबाएंगे, दबाते ही ये क्या करती है, इन दोनों कॉन्टेक्टर से अलग हो जाती है और हमारे परिपथ को बंद कर देती है। तो फ्रेंड्स हमारा जो एनओ है वो हमारी सप्लाई को यहाँ पर हमारी स्टार्टर के अंदर भेजने का यानी कि ऑन करने का काम करता है, और एनसी है वो हमारी सप्लाई को काटने का काम करती है। तो ये होता है एनओ एनसी। अब यहाँ पर हमारे कंट्रोलिंग पार्ट है ये वाला हो गया है। अब हम देखेंगे इसके पीछे वाला पार्ट। तो इसके पीछे वाले पार्ट के अंदर आपको यहाँ पे चार टर्मिनल देखने को मिल रहे होंगे, जिसमें तीन टर्मिनल है वो मेन सप्लाई के हैं। आपको पीछे भी यहाँ पे तीन टर्मिनल देखने को मिल रहे होंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो तीन टर्मिनल पीछे देखने को मिल रहे होंगे वही टर्मिनल हमारे यहाँ पर अंदर से होते हुए यहाँ ऊपर आ रहे हैं। यहाँ पर हम करेंगे हमारी मेन सप्लाई जो कि आर वाई बी तीनों फेज क्रम है वो यहाँ लगाएंगे, और जैसे हमारी मोटर स्टार्ट होगी तो वो फेज है वो यहाँ पर ऊपर आ जाएंगे। तो इनके अंदर करते हैं हम हमारे मोटर के कनेक्शन। यहाँ पर ये साइड में हो जाता है हमारा ऑक्सिलरी। अब यहाँ पर कौन सा कॉन्टेक्टर इनमें से पहले नंबर का है, कौन सा दूसरा है, कौन सा तीसरा है, तो वो भी हम आसानी से चेक कर सकते हैं हमारे टेस्ट लैम्प की सहायता से। तो सबसे पहले हम इन कॉन्टेक्टर को ही चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हम टेस्ट लैम्प के एक सिरे को यहाँ पीछे किस एक टर्मिनल पर टच करेंगे, उसके बाद में दूसरे को दूसरे पर टच करेंगे, उसके बाद में हमारी एनवीसी को हम पीछे से पुश करेंगे। जैसे पुश करेंगे हमारे कॉन्टेक्टर आपस में टच हो जाएंगे, और जिससे पता चल जाएगा कि जो हमने यहाँ पर टेस्ट लैम्प का सिरा यहाँ लगाया वही सिरा घूमकर हमारे यहाँ पे ऊपर आ रहा है। तो मैं एनवीसी को पीछे से पुल करता हूँ तो यहाँ पे देखिए ये ही टर्मिनल घूमकर मेरे पास यहाँ पर ऊपर आ रहा है। सेम इसी तरीके से हम आगे चेक कर लेंगे। यहाँ पर ये हो गया हमारा दूसरा सिरा और यहाँ पर हो गया हमारा ये तीसरे वाला सिरा। यहाँ चौथे सिरे पर आपको सप्लाई है वो नहीं देखने को मिलेगी, क्योंकि किसी भी सिरे पर यहाँ पे ये ऑक्सिलरी के साथ कनेक्ट नहीं होते। तो इस तरीके से हम मेन सप्लाई के मोटर के साथ में यहाँ पे टर्मिनल देख लिए हैं। तो फ्रेंड्स डायग्राम से भी हम समझ लेते हैं। यहाँ से ये मेन लाइन की सप्लाई हमारे पास आ गई। यहाँ पर दो कॉन्टेक्टर आपको ऊपर नीचे देखने को मिल रहे होंगे। यहाँ पर ये, यहाँ पर फ्रेंड्स एक पत्ती होती है, जैसे हमारी एनवीसी, ये एनवीसी ऑन होती है तो इन पत्तियों को अपनी तरफ खींचती है। तो जैसे खींचती है तो ये पत्तियां इन पॉइंटों को आपस में शॉर्ट करती है। जैसे अभी मैंने इस एनवीसी को पीछे से पुल किया, मतलब हाथ से दबाया, तो दबाते ये पत्तियां इन पॉइंटों से टच हो गई, जो कि घूमकर हमारे ऊपर इन सिरों तक सप्लाई है वो आ गई थी। तो इस तरीके से हमारे जो ये मुख्य कॉन्टेक्टर होते हैं वो काम करते हैं। अब फ्रेंड्स हमारा जो ऑक्सिलरी है वो ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर हमारा जो एनओ पॉइंट है उसके साथ पैरेलल के अंदर कनेक्ट होता है। तो एक सिरा तो आपको यहाँ ऑक्सिलरी का देखने को मिल रहा होगा, दूसरा सिरा आपको यहाँ पर नीचे की तरफ देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर अंदर की तरफ से ही ये सिरा घूमकर और एनओ के साथ ऊपर आ रहा है। अब इन दोनों पॉइंटों में किसके साथ आ रहा है वो हम टेस्ट लैम्प से चेक करते हैं। तो एक पॉइंट तो हम लगा लेंगे टेस्ट लैम्प का यहाँ पे ऑक्सिलरी के इस पॉइंट पर, और फिर उसके बाद में हम एनवीसी को यहाँ पे पुश करेंगे। पुश करने के बाद में हम हमारे जो एनओ स्विच है उनके दोनों टर्मिनल पे चेक करेंगे, जिसके साथ लैंप ग्लो कर जाए। मतलब एक सिरा तो हमारा यहीं से घूमकर यहाँ पर आ रहा है।
मतलब एक पॉइंट तो हो गया ये। अब दूसरे पॉइंट जो है वो हम देखेंगे आगे, उसको हम आपको बाद में बताएंगे कि पैरेलल में क्यों कनेक्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम है पहले हमारे कंट्रोलिंग जो यहाँ पर सिस्टम है इसके साथ में हम वायरिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो एनओ का फर्स्ट टर्मिनल है यहाँ से हम एक तार कनेक्ट करेंगे और एक फेज के अंदर कनेक्ट कर देंगे। किसी भी एक फेज के अंदर आपको यहाँ से कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स एक फेज हमने कनेक्ट कर दिया एनओ के साथ में, और जैसे हम एनओ को दबाएंगे तो वही फेज आ जाएगा हमारे इस पॉइंट पर। अब फ्रेंड्स इस पॉइंट से हम एक तार कनेक्ट करेंगे और सीधा दे देंगे हमारी एनसी के अंदर। यहाँ पर ओएलसी है वो अंदर ही कनेक्ट हो रखी है तो इसके हम कनेक्शन यहाँ पे नहीं करते हैं। तो एक तार यहाँ पे कनेक्ट कर लेते हैं और सीधा उसको एनसी से कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने ये वाला फेज है वो एनसी के साथ में कनेक्ट कर दिया। अब एनसी का दूसरा टर्मिनल है जहाँ पर हमारी जो एनसी है वो डायरेक्ट कनेक्ट रहेगा इस पे पॉइंट, तो ये सप्लाई आ जाएगी इस पॉइंट पर, और इस पॉइंट से हम एक तार उठाएंगे और इस तार को सीधा उठा के हमारी जो एनवीसी है उसके अंदर यहाँ पे दो टर्मिनल आपको देखने को मिल रहे होंगे। आपको यहाँ पे मैं इसको साइड में भी दिखा देता हूँ। एक टर्मिनल यहाँ पर होता है हमारा एनवीसी का और एक टर्मिनल होता है हमारा इस जगह। दो टर्मिनल होते हैं। हमारी एनवीसी है वो दो फेज पर ऑपरेट होती है और ये पूरा सर्किट है वो दो फेज के साथ बंद लूप यानी क्लोज लूप बनाता है। तो यहाँ पर जो फेज आ गया, अब इस फेज को हमारे को एनवीसी के अंदर यहाँ पे कनेक्ट कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक फेज के कनेक्शन हमारी एनवीसी के साथ हो गए हैं। ये फेज जो जिसके अंदर हम यहाँ पर आर सप्लाई यानी कि रेड वाला फेज है वो कनेक्ट करेंगे और वो सीधा आ जाएगा इस वायर से यहाँ पे एनओ के अंदर। जैसे ही एनओ के बटन को यहाँ पे हम पुश करेंगे, पुश करते ही ये आ जाएगा इस पॉइंट पर और इस पॉइंट से सीधा होता हुआ हमारे आ जाएगा एनवीसी हमारी एनसी के अंदर। एनसी नॉर्मली क्लोज है तो यहाँ पर इस पॉइंट पर आ जाएगा और यहाँ से सीधा आ जाएगा हमारी एनवीसी के अंदर। मतलब हमारी एनवीसी को एक फेज यहाँ पे मिल चुका है। अब बात करते हैं हम दूसरे फेज की। तो हमारी एनवीसी को दूसरा फेज है वो डायरेक्ट मिलता है। तो एक फेज तो हमने इस पॉइंट से कनेक्ट कर लिया। अब दूसरा जो पॉइंट है यहाँ पर दूसरा फेज है वो करेंगे हम सीधा इन दोनों बचे हुए किसी भी एक फेज के अंदर। अब फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे दूसरे फेज के कनेक्शन भी हो गए हमारी एनवीसी के साथ में। हमारी एनवीसी को दोनों फेज यहाँ से मिल जाएंगे। अब बात करते हैं हम ऑक्सिलरी की। ऑक्सिलरी हमारे यहाँ पे एक पॉइंट तो है वो सीधा हमारे एनओ के साथ में इस पॉइंट से कनेक्ट है। दूसरा पॉइंट करते हैं हम एनओ के इस वाले पॉइंट के साथ पैरेलल, मतलब हमारी एनओ के साथ में इसको पैरेलल में करना है। एक पॉइंट तो यहाँ पे हो गया और दूसरा पॉइंट करेंगे हम एनओ के इस वाले पॉइंट पर कनेक्ट। जैसा कि आप डायग्राम के अंदर भी देख सकते हो हमारे यहाँ पे ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर हो गया। इसी ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर का एक पॉइंट हमारी सीधा यहाँ चल गया एनओ के इस पॉइंट के अंदर और दूसरा वाला है वो यहाँ से देख सकते हो फ्रेंड्स ये कनेक्ट हो रहा है हमारे एनओ के इसी के अंदर इस पॉइंट पे, यानी कि हमारे समांतर के अंदर कनेक्ट हो रहा है हमारे एनओ के साथ में। तो एक पॉइंट तो डायरेक्ट कनेक्ट है, दूसरा हम कनेक्ट करेंगे इस पॉइंट से इस पॉइंट के अंदर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑक्सिलरी के साथ मैंने एक पॉइंट है यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है इस वायर का और दूसरा पॉइंट है उसको मैंने अभी इसके एनओ के साथ में कनेक्ट नहीं किया है। अब फ्रेंड्स इसको कनेक्ट क्यों नहीं किया वो मैं आपको बताऊंगा। अगर इसको यहाँ पे इसके साथ जो हमारा एनओ है उसके साथ ऑक्सिलरी को समांतर में कनेक्ट ना करे, यानी कि इस पॉइंट को यहाँ पर कनेक्ट ना करे तो क्या होगा, और अगर कनेक्ट करे तो क्या होगा। तो सबसे पहले उसके लिए हमें हमको करना क्या है, यहाँ पे इस स्टार्टर के अंदर तीनों फेज इनपुट के अंदर देने होंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स जो ये DOL Starter है वो हमारा तीन एच पी, चार एच पी, पाँच एच पी तक की मोटर के लिए अवेलेबल होता है। इससे ज़्यादा एचपी की मोटर होती है उसके लिए हम स्टार डेल्टा स्टार्टर यूज़ में लेते हैं। तो जो DOL Starter है वो ऐसी थ्री फेज इंडक्शन मोटर के लिए यूज़ लिया जाता है जिसके अंदर ऑलरेडी तीन तार ही हमारे बाहर आउटपुट में निकल रहे हो, ताकि उन तारों को हम डायरेक्टली यहाँ पे कनेक्ट कर सकें और हमारी मोटर को डायरेक्ट तीनों फेज एक साथ ही है वो सप्लाई के अंदर दे सके, ना उसको स्टार में चेंज करने की जरूरत है ना डेल्टा के अंदर। जैसा कि आप यहाँ पे डायग्राम में भी देख सकते हैं, तीनों फेज यहाँ से हमारे आए और स्टार्टर से होते हुए सीधे तीनों फेज चल गए हमारे मोटर के अंदर। तो ओनली DOL Starter, जैसा कि इसका नाम ही है डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर, तो ये सिर्फ हमारे जो इन आउटपुट आ, इनपुट आती है उसको हमारी मोटर के लिए आउटपुट में एक स्विच की भांति ही है वो बाहर निकालता है। तो हम देखते हैं पहले इसके अंदर सबसे पहले सप्लाई कनेक्ट करके, और इस ऑक्सिलरी को कनेक्ट ना करे तो क्या होगा, कनेक्ट करे तो क्या होगा। यहाँ पे हमने तीनों फेज है वो कनेक्ट कर लिए आर वाई बी। अब इनको है तीनों को सप्लाई से कनेक्ट करते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे तीनों फेज मैंने आर वाई बी यहाँ पे कनेक्ट कर दिए हैं। अब जैसे ही हम ऑन बटन को दबाएंगे, हमने अभी ऑक्सिलरी पॉइंट को यहाँ पे जो हमारा एनओ है उसके अंदर कनेक्ट नहीं किया है, तो हम यहाँ पे सबसे पहले ऑन बटन को दबाते हैं, दबाते हैं हमारी एनवीसी है वो ऑन हो गई। अब फ्रेंड्स जैसे ही हम ऑन बटन को छोड़ेंगे, छोड़ते ही हमारी एनवीसी है वो वापस ऑफ हो जा रही है। तो फ्रेंड्स ऐसे तो होगा क्या, जैसे हम ऑन बटन को दबाएंगे तब तक हमारी मोटर रन करेगी और जैसे ही ऑन बटन को छोड़ देंगे हमारी मोटर ऑफ हो जाएगी। तो इस समस्या से बचने के लिए यहाँ पे जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है वो बनाया गया है। तो जो ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है उसको हम हमारे एनओ के साथ में पैरेलल में कनेक्ट करते हैं। तो जैसा कि एनओ जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है उसका एक पॉइंट तो यहाँ ऊपर आ रहा है जिसके साथ हमने ये वायर कनेक्ट किया है, और जो इसका दूसरा पॉइंट है वो मैंने आपको स्टार्टिंग के अंदर बताया था कि जो यहाँ पर नीचे हमारा एनओ का दूसरा यहाँ पे एक पॉइंट आ रहा है नीचे, जिससे यहाँ पे ये कनेक्ट होता है। तो एक पॉइंट तो यहाँ पे कनेक्ट हो गया और दूसरा पॉइंट हो गया हमारे पास यहाँ पे जिससे हमने ये वायर कनेक्ट किया है। अब इसको हम यहाँ पे एनओ के साथ में दूसरे वाले पॉइंट के अंदर, पहला तो यहाँ पे कनेक्ट हो गया, दूसरे वाले के साथ में इसको कनेक्ट करते हैं। जैसे कि हम एक छोटे से डायग्राम से इसको समझ लेते हैं। आप यहाँ पे एक छोटा सा डायग्राम देख रहे होंगे, यहाँ से मेन सप्लाई हमारी आई, हम ऑन बटन दबाएंगे तब ये सप्लाई यहाँ से आगे जाएगी, जैसे ऑन बटन छोड़ेंगे, छोड़ते हैं हमारी ये सप्लाई वापस कट हो जाएगी। तो इसके लिए हमने यहाँ पे ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर बनाया। ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर का एनओ के साथ में एक पॉइंट यहाँ पे देख सकते हो आप कनेक्ट हो रखा है, और दूसरे पॉइंट से हम एक तार कनेक्ट करते हैं जिसको हम एनओ के दूसरे पॉइंट से कनेक्ट करेंगे। जैसे हम इसको ऑन कर देंगे, ऑन करने के बाद में ये जो कॉन्टेक्टर है ये इस प्लंजर की सहायता से आप यहाँ पे साइड में देख सकते हैं अंदर प्लंजर लगा हुआ है जिससे कनेक्ट होगा। कनेक्ट होते ही वो सप्लाई यहाँ ऊपर आ जाएगी और यहाँ से हमारी इस वायर के साथ कनेक्ट होकर हमारी सीधी इस पॉइंट से छोड़ने के बाद इस पॉइंट से कनेक्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने ऑक्सिलरी का जो तार यहाँ पे कनेक्ट कर रखा था उसको हम एनओ के साथ में यहाँ पे कनेक्ट कर दिए हैं। एक पॉइंट यहाँ पे कनेक्ट हो गया, दूसरा पॉइंट यहाँ पे। अब ये जो हमारा ऑक्सिलरी पॉइंट है वो हमारे एनओ के साथ में पैरेलल में कनेक्ट हो गया है। अब जैसे हम ऑन बटन को दबाएंगे, दबाते ही हमारी जो है एनवीसी स्टार्ट हो जाएगी। देख सकते हो हमारी एनवीसी स्टार्ट हो गई। अब मैं यहाँ पे ऑन बटन को छोड़ भी दूंगा तो इस कंडीशन में हमारी एनवीसी कंटिन्यू रन कर रही है। कैसे? जो फेज हमारा पहले यहाँ से यहाँ पर आके हमारी एनवीसी को मिल रहा था, अब वो फेज यहाँ से एन ऑन जो हमारा ऑन बटन है उसको छोड़ने के बाद यहाँ से नीचे से होता हुआ इस जगह आ रहा है। पहले जा रहा था ऊपर से अब जा रहा है नीचे से घूमता हुआ यहाँ तक। तो इस तरीके से हमारा पूरा सर्किट वापस कंप्लीट कर रहा है एनओ को छोड़ने के बाद। अब जैसे हम यहाँ पर मोटर को बंद करना होगा तो हम जैसे एन, हमारा एनसी है उसको दबाएंगे तो हमारी एनवीसी है वो ऑफ हो जाएगी, और जैसे ऑन करना होगा तो ऑन बटन को दबाते हैं हमारी एनवीसी ऑन हो जाएगी। जैसे लाइट यहाँ पे कट हो जाती है या तीनों फेज में से कोई एक फेज कट हो जाता है तो हमारी जो एनवीसी है वो यहाँ पे ट्रिप हो जाएगी। यहाँ पर हमारे जो ओएलसी है अधिक एम्पियर अगर हमारी मोटर लेती है तो हमारी ओवरलोड कॉइल है वो इसके सर्किट को ऑफ कर देगी और ऑफ करते ही हमारी एनवीसी है वो वापस कट हो जाएगी। अब मैं आपको यहाँ पे देख सकते हो आप, मैंने जैसे इसको दबाया ऑन हो गई, ऑन बटन को छोड़ते हैं अभी भी कंटिन्यू हमारी एनवीसी रन कर रही है, और ऑफ बटन को दबाते हैं यहाँ पे जो एनसी है उसको दबाते हैं यहाँ पे हमारी एनवीसी है वो ऑफ हो गई है। तो इस तरीके से इसके हम कनेक्शन करते हैं। हर एक चीज़ को आप देख लियो बारीकी से किस तरीके से किस पॉइंट पे क्यों कनेक्ट करते हैं हम किस वायर को। और फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो तीन पॉइंट हमारे बच गए इसके अंदर हम लगा देंगे हमारी मोटर के यहाँ पे टर्मिनल। हम तीनों टर्मिनल कैसे भी कनेक्ट कर सकते हैं, बट हमको वहाँ देखना होगा मोटर की रोटेशन कि हमारे को मोटर को किस तरफ घुमाना है, उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे हम तीनों है फेज है वो हमारी मोटर के इसके अंदर कनेक्ट करेंगे। अगर हमारी मोटर उल्टी घूमती है तो क्या करना है, किसी भी एक वायर को यहाँ से आपको एक्सचेंज कर लेना है, या फिर आप फेज वायर भी यहाँ से एक्सचेंज कर सकते हो। जैसे ही किन्हीं तीन फेजों में से किन्हीं दो फेज को आपस में चेंज करोगे मोटर की रोटेशन है वो चेंज हो जाएगी। तो देख लिए हम DOL Starter के संपूर्ण कनेक्शन किस तरीके से करते हैं, हर एक चीज़ यहाँ पे टेस्ट लैम्प की सहायता से भी चेक कर लिए, कौन सी चीज़ कहाँ क्यों कनेक्ट करते हैं वो भी हमने देख लिया। इसी तरह की practical इन्फॉर्मेशन और practical वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। किसी और practical पे आपको वीडियो चाहिए तो उसके लिए आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं। वैसे तो मैंने सारी वीडियो बना रखी है, practical नाम से प्लेलिस्ट है जिसके अंदर आपको हर एक वीडियो देखने को मिल जाएगी, वहां पर आप जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर देखने को मिल जाएगा, जहां पर आप डायरेक्ट प्लेलिस्ट पे जा सकते हैं। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को ऑन कर दे ताकि हमारी हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you friend.